चलिए तो बात कर लेते हैं भारतीय एयरटेल से रिलेटेड एक बड़ी खबर के बारे में। तो देखिए, जिस तरीके से आपने कल भी अच्छा खासा रुझान देखा स्टॉक्स के अंदर, तो आज भी आपको अच्छी खासी चाल जो है भारतीय एयरटेल के अंदर बनती हुई नजर आ सकती है। काफ़ी सारे लोगों की उम्मीद है कि ये स्टॉक्स और भी ऊपर जाए, क्योंकि काफ़ी सारे निवेशकों ने इसके अंदर ऊपर के लेवल पर खरीदारी की हुई है। तो स्टॉक्स के अंदर गिरावट देखने को मिली थी, अब धीरे-धीरे करके रिकवरी का सिलसिला बना हुआ है। तो एक बड़ी खबर निकल के आ रही है और बैंक ऑफर कर रहा है लगभग सिक्स परसेंट सालाना इंटरेस्ट डिपॉजिट ओवर एक lakh on Airtel payment bank. देखिए, एक एप्लीकेशन है एयरटेल की तरफ से, एयरटेल पेमेंट बैंक। तो अगर आप इसके अंदर एक लाख रुपए से ज़्यादा डिपॉजिट करते हैं तो आपको सालाना छः परसेंट के दर से जो है ब्याज मिलेगा। तो ये खबर निकल के आई है बाज़ार के अंदर कल, यानी कि बाज़ार बंद होने के बाद में, तो कहीं ना कहीं आज आपको बड़ा एक्शन देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल में दोस्तों इन्होंने बताया है कि छः परसेंट के आसपास जो है इंटरेस्ट मिलता हुआ नज़र आएगा। तो काफ़ी सारे लोग जो है इस तरह की खबरें देखते रहते हैं और उन्हें चाहिए कि छः परसेंट का ब्याज दर कोई छोटा मोटा नहीं होता है। एफडी के अंदर भी लगभग इतना ही ब्याज दर आपको मिलता है। तो आपको जो है कंपनी के लिहाज से अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं बिजनेस मोमेंटम में हम लोगों को और भी तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो फिलहाल में इन्होंने एक लाख रुपए से ऊपर की लिमिट पर ही जो है कंडीशन रखी है। कम से कम अमाउंट आपका एक लाख रुपए होना चाहिए। अगर आप इसके अंदर डिपॉजिट करते हैं तो आपको सिक्स परसेंट के हिसाब से सालाना ब्याज दर के हिसाब से जो है पैसा मिलने वाला है। देखिए, स्टॉक्स के अंदर लगातार हलचल बनी हुई है। पाँच सौ इकसठ रुपये के आसपास आपने कल के दिन क्लोजिंग देखी और लास्ट टाइम में तो ये स्टॉक्स और भी तेज़ होता हुआ नजर आया था। तो कहने का मतलब ये कि कल के दिन आपको अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला। पिछले पाँच दिन से पॉजिटिव रुझान देखने को मिल रहा है। स्टॉक्स गिरता है बट रिकवर कर ले रहा है। तो यही कारण आपको पिछले पाँच दिन से देखने को मिल रहा है। और एक महीने का मोमेंटम हमें इस तरीके का दिखाई दिया था कि काफ़ी दिनों तक कंसोलिडेशंस का मूड देखने को मिला था, उठक बैठक लगाता हुआ ये स्टॉक्स नजर आया था, बट ओवरऑल देखें तो ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। हाँ, ये बात जरूर है कि पिछले छः महीने में जिस तरीके से छकाया है इस स्टॉक्स ने, ऊपर के लेवल से लगातार गिरावट देखने को मिली थी और नियर बाई कह सकते हैं कि पाँच सौ रुपये के आसपास जाने के बाद में वापस से रिकवरी का सिलसिला इस समय बना हुआ है। तो बढ़िया खबर कही जा सकती है जिस तरीके से स्टॉक्स के अंदर आपको कल भी हलचल देखने को मिली और आज भी आपको एक बड़ा एक्शन देखने को मिल सकता है। देखिए, लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर देखें तो up and down, up and down का सिलसिला लगातार बना हुआ है। पर दोस्तों, खरीदारी करने से पहले मैं आपको एक बात बिल्कुल क्लियर कर देना चाहता हूँ। देखिए, काफ़ी सारे दिग्गज सोचते हैं कि एकदम से स्टॉक्स के अंदर कोई खबर निकल के आ रही है तो हम ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लगाते हैं और एक दो रुपया लेकर निकल जाएंगे या फिर पाँच दस रुपया लेकर निकल जाएंगे। दोस्तों, ये रणनीति जो है कई बार फेल हो जाती है। तो इसलिए इतना ही माल उठाएं कि अगर स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को तीन बार पोजीशन बनानी पड़े, मेरा कहने का मतलब ये है कि पाँच सौ साठ रुपये के आसपास कोई स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है तो आपको तैयारी करके चलनी है पाँच सौ रुपये की या फिर इससे भी नीचे की। तो आप अपने जो अमाउंट है उसे डिवाइड कर दीजिएगा, तो आप नीचे की तैयारी करके चलिएगा और स्टॉक्स के अंदर कभी भी आपको गिरावट देखने को मिलेगी तो आप घबराएंगे नहीं। फिलहाल में दोस्तों यही सही रणनीति अच्छे खासे रिटर्न के लिए मानी जाती है। अब देखिए, बाजार के बड़े-बड़े दिग्गज इस स्टॉक्स के अंदर खरीदारी करते हुए नजर आते हैं। F I S, D I S, promoters, आप जानते हैं कि बड़ा उथल-पुथल आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलता है। लॉन्ग टर्म में इस स्टॉक्स के अंदर गिरावट भी अच्छी खासी देखने को मिलती है और जब ऊपर का ट्रेंड स्टार्ट हो जाता है तो अच्छी खासी चाल भी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलती है। तो दोस्तों क्यों हमें खरीदारी करनी चाहिए? Well position to capitalise on India booming digitization trends. Investors with a long-term prospectus can buy the shares of Bharti Airtel as India serving private telecom player over the last two decades. कहने का मतलब है कि गिने चुने ही प्लेयर हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं टेलीकॉम सेक्टर के अंदर, और एयरटेल काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ हमें जो है इसके बिजनेस के अंदर दिखाई दे रही है। तो पकड़ कर चलना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए, अच्छा खासा रिटर्न जो है आपको इसके अंदर ज़रूर देखने को मिल सकता है। देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोग को दिखाई देती है, फंडामेंटल्स भी गजब के हैं। तो अगर मार्केट में वैल्यू की बात करें तो तीन लाख करोड़ का मार्केट कैप दिखाई दे रहा है, अच्छी खासी वैल्यू यहाँ पे निकल के आ रही है। डिविडेंड लगातार देती हुई नजर आ रही है। प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो नेगेटिव इस समय देखने को मिल रही है, सेल्स ग्रोथ पॉजिटिव दिखाई दे रही है, बट एक वीक पॉइंट भी है, इसको भी मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। एक लाख करोड़ का जो है हम लोगों को कर्जा भी देखने को मिल रहा है, तो इसे भी इग्नोर नहीं कर सकते हैं। बट ओवरऑल देखें तो मोमेंटम पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, अर्निंग पर शेयर नेगेटिव में देखने को मिल रहा है। अवेलेबल कैश की बात करें तो पंद्रह हज़ार करोड़ का कैश भी अवेलेबल है। अब देखिए तीन सौ चौरानवे रुपये के आसपास नीचे चला गया था, वहाँ से अब तक अच्छी खासी चाल हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। आर ओ सी की बात करते हैं तो नेगेटिव में दिखाई दे रही है, आर ओ ई की बात करते हैं तो नेगेटिव में देखने को मिल रही है। अब देखिए एक साल का मोमेंटम अप एंड डाउन वाला रहा है, बराबर स्टॉक्स के अंदर ऊपर के भी देखने को लेवल देखने को मिले हैं और नीचे के भी आपको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल चुकी है। वापस से रिकवर करता हुआ नजर आ रहा है, छः सौ रुपये के आसपास जाता हुआ नजर आया था, उसके बाद से गिरावट देखने को मिली थी, वापस से अच्छा खासा मोमेंटम बनता हुआ नजर आ रहा है। अब देखिए अगर सेक्टर में देखें तो ये कंपनी हम लोग को नंबर वन पे दिखाई दे रही है, तीन लाख करोड़ के मार्केट कैप के साथ में नंबर वन पे बनी हुई है। अब बात करते हैं सेल्स की, तो देखिए नीचे के लेवल से ग्राफ आपको ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है, पॉजिटिव रुझान देखने को मिल रहे हैं। बट अगर ओवरऑल देखें तो पाँच साल में पौने दो परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। देखिए जितने भी सारे पॉइंट हैं सही तरीके से एनालिसिस करने के बाद ही आप किसी भी कंपनी के अंदर निवेश करें। तीन साल की अगर बात करें तो लगभग ढाई परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली है। एक साल काफ़ी अच्छा खासा रहा है, आठ परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिल रही है। प्रॉफिट का ग्राफ भी हमें ऊपर के लेवल से नीचे की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है, गिरावट के साथ में जो है संकेत दिखा रहा है। अब देखिए अगर एक साल का मोमेंटम देखें तो दो हज़ार चार सौ इक्यावन परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। तीन साल की बात करते हैं तो तीन सौ तेरह पॉइंट की गिरावट देखने को मिल रही है। ओवरऑल देखें तो पाँच साल में भी गिरावट देखने को मिल रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी एक साल, तीन साल, पाँच साल लगातार जो है गिरता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से आर ओ सी की बात करते हैं तो एक साल, तीन साल में गिरावट देखने को मिली है और ओवरऑल देखें तो पाँच साल में मजबूत स्थिति इस समय दिखाई दे रही है। इस तरीके से बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो सबसे ज़्यादा जो हिस्सेदारी इसके अंदर बनी हुई है वो प्रमोटर्स की है, पचपन दशमलव आठ छः परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है। प्रमोटर्स लगातार बिकवाली के मूड में दिखाई दे रहे हैं, पिछले एक साल से हर क्वार्टर में थोड़ी-थोड़ी जो है अपनी क्वांटिटी निकालते हुए नजर आ रहे हैं।
अट्ठावन दशमलव नौ आठ परसेंट के आसपास होल्डिंग दिखाई दे रही थी आपको मार्च 2020 में। वहाँ से अगर अब की तुलना करें तो पचपन दशमलव आठ छः परसेंट के आसपास ही रह गई है। अब देखिए आगे बिकवाली करते हुए नजर आएंगे या फिर खरीदारी करते हुए नजर आएंगे, ये तो खैर आगे आने वाले क्वार्टर्स में ही पता चलेगा। अब देखिए डीआईएस की बात करें तो दूसरी सबसे बड़ी हिस्सेदारी दिखाई दे रही है, बीस दशमलव तीन पाँच परसेंट के आसपास होल्डिंग दिखाई दे रही है। उसके बाद एफ आईज हैं अठारह परसेंट के आसपास, पब्लिक की होल्डिंग पाँच परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। अब देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के आधार पर अगर तुलना करें तो अच्छा खासा क्वार्टर रहा था दिसंबर का, सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है, छब्बीस हज़ार पाँच सौ सत्रह करोड़ के आसपास पहुंच चुकी थी, जो कि अगर पिछले क्वार्टर से तुलना करें तो काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रही है, पच्चीस हज़ार सात सौ पिचासी करोड़ के आसपास देखने को मिल रही है। यही सेम स्थिति आपको दोस्तों जो है प्रॉफिट के अंदर देखने को मिल रही है, जो कि आपको नेगेटिव दिखाई दे रहा था सितंबर में। वहाँ से अगर अब की तुलना करें तो आठ सौ तिरपन करोड़ का जंप देखने को मिल रहा है प्रॉफिट के अंदर। इसी तरीके से अगर बात करते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस की, तो 2016 से लेकर अब तक की स्थिति दिखाई दे रही है, पॉजिटिव देखने को मिल रही है। हाँ, ये बात जरूर है कि जिस तरीके से हम लोगों को सेल्स के अंदर गिरावट देखने को मिली, बट अब धीरे धीरे करके मोमेंटम पिछले दो साल से अच्छा खासा दिखाई दे रहा है। तो देखिए छियानवे हज़ार करोड़ के आसपास आपको सेल्स दिखाई दे रही थी 2016 के अंदर, उसके बाद गिरावट का सिलसिला जारी था मार्च 2019 तक। अब देखिए रिकवरी आपको देखने को मिल रही है, सतासी हज़ार करोड़ के आसपास पहुंचती हुई नजर आ रही है, जो कि पिछले साल आपको दिखाई दे रही थी लगभग अस्सी हज़ार करोड़ के आसपास। पर दोस्तों मायूसी आपको हाथ लगने वाली है प्रॉफिट के अंदर, 409 करोड़ के आसपास प्रॉफिट था पिछले साल, अगर आप अब की बात करें तो लगभग बत्तीस हज़ार करोड़ आपको नेगेटिव में देखने को मिल रहा है। अब देखिए ये कंपनी हम लोगों को डिविडेंड भी देती है, तो लास्ट जो डिविडेंड दिया था 2020 के अंदर दिया था 40% का, उससे पहले देखें तो 18 के अंदर तीन बार दे चुकी है, 17 के अंदर ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड देती हुई नजर आई है। तो देखिए क्यू फोर का सीजन चल रहा है, काफ़ी सारी कंपनियां हम लोग को डिविडेंड भी दे रही हैं, रिजल्ट्स भी अच्छे खासे हम लोगों के दिखाई दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इस कंपनी के अंदर भी हम लोग को बड़ी हलचल जो है देखने को मिल सकती है क्यू फोर के अंदर। तो फिलहाल में दोस्तों इस कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए पोजीशन बना के चल सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोग को दिखाई दे रही है। कम कम स्टॉक से होल्ड कीजिएगा और सिर्फ लॉन्ग टर्म के बारे में आपको सोचना है। दोस्तों अगर आप नए हैं और डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोग को इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि लॉन्ग टर्म डिलीवरी बिल्कुल फ्री है। तो अगर आप इसके अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.